नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Naturalistic Intelligence यानी प्राकृतिक बुद्धिमत्ता। तो पहला प्रश्न ये उठता है कि प्राकृतिक बुद्धिमत्ता किसे कहते हैं? जिसके पास पेड़ पौधे और वनस्पति के प्रति अनन्य लगाव हो, पशु पक्षियों के प्रति भी संवेदना हो और सेवाभावी व्यक्तित्व हो। सेवा करना, दान करना, ये सारे लक्षण उसमें निहित होते हैं। आज हम Patel Amazing Ideas चैनल पर पद्मश्री अवार्ड विनर पटेल गेनाभाई की बात करेंगे, जो गुजरात राज्य के बनासकांठे जिले में रहते हैं। वो एक अपंग किसान हैं। बनासकांठे में सभी फार्मरों की मान्यता थी कि यहाँ फ्रूट की खेती हो ही नहीं सकती और उसमें भी अनार की खेती तो हो ही नहीं सकती, किंतु ये गेना भाई ने एक नई सोच खड़ी की। उन्होंने सोचा और अनार की खेती शुरू कर दी और बनासकांठा जिला में पूरा अनार की खेती उनके हिसाब से सभी फार्मर करने लगे और उन्होंने करोड़ों रुपए का मुनाफा किया। किंतु क्यों? उसके अंदर ये प्राकृतिक बुद्धिमत्ता थी, पशु पक्षियों के प्रति लगाव था, खेतीबाड़ी के प्रति लगाव था। उन्होंने आधुनिक पद्धति और देशी पद्धति का समन्वय किया। गुड़, आटा और देशी पद्धति का गोबर बनाया और आधुनिक जो टेक्नोलॉजी है ड्रिप इरिगेशन, उसे इन्वॉल्व किया। तभी उन्हें खेती में उनको ज़्यादा मुनाफा हुआ। इसे कहते हैं प्राकृतिक बुद्धिमत्ता। दूसरी बात करेंगे शांति, सेवाभावी व्यक्तित्व प्रस्थापित करने वाली मदर टेरेसा, रतन टाटा। रतन टाटा की प्रकृति है दान देने की। उनको करोड़ों रुपए का दान करना एक स्वाभाविक उसके अंदर बुद्धिमत्ता है। वो करोड़ों रुपए का दान कर देते हैं क्योंकि उसे दान करने में एक रस रहता है। अगर आपके बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा टीवी में कौन सी चैनल देखते हैं वो आप ऑब्जर्व करेंगे तो आपको भी पता चलेगा कि आपके बच्चे के अंदर ये प्राकृतिक इंटेलिजेंस कितनी मात्रा में है। अगर आपका बच्चा टीवी में ये जो डिस्कवरी चैनल होती है, एनिमल प्लेनेट चैनल होती है, वो ज़्यादा देखता है तो उसे पता चलता है कि आपके बेटे के अंदर भी ये प्राकृतिक बुद्धिमत्ता यानी Naturalistic Intelligence ज़्यादा मात्रा में है। तो दोस्तों, आज हमने जो बात की है आपके बच्चों के अंदर की जो जन्मजात प्रतिभा है, प्राकृतिक बुद्धिमत्ता है, इसे पहचानना है तो उसका निरीक्षण कीजिए ताकि पता चले कि हमारा बच्चा प्राकृतिक इंटेलिजेंस में कितना आगे है या कितना पीछे है। इसीलिए हम बार-बार कहते हैं कि आपके बच्चे का डीएमआईटी रिपोर्ट करवाएंगे तो उसमें पता चलता है कि प्राकृतिक बुद्धिमत्ता कितनी है, उसके अंदर म्यूजिकल इंटेलिजेंस कितनी है। ये जो डॉक्टर हावर्ड गार्डनर ने बताया है 9 प्रकार की इंटेलिजेंस, तो हमारा बच्चा कौन से इंटेलिजेंस में ज़्यादा एक्टिव है ये हमें पता चलता है।